तो यहाँ पर जैसे ही आप Tinkercad पे अपने गूगल से लॉगिन करेंगे या यहाँ पर अकाउंट बनाएंगे तो ये डैशबोर्ड ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको सर्किट पे क्लिक करना है, देन क्रिएट न्यू सर्किट पे क्लिक करें। ये विंडो ओपन हो रही है, ठीक है, वेट कीजिए थोड़ा सा। अब ये देखिए, ये हमारा सेटअप ओपन हो चुका है। यहाँ पर राइट साइड में डिफरेंट कंपोनेंट्स हैं जिनको हम सर्किट में यूज़ करेंगे। तो यहाँ से आप ये breadboard को पिक कर लीजिए, इस पर क्लिक करेंगे, इसको ड्रैग एंड ड्रॉप करके यहाँ पर ले आइए। तो ये हमारा breadboard आ चुका है। अब अगर इसको स्क्रीन पे फिट करना है तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर देखिए ये वाला जूम टू फिट वाला ऑप्शन है ना, इस पर क्लिक करना है तो ये जूम हो जाएगा और इसकी इमेज आपको बड़ी दिखेंगी। अब जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो ये यहाँ पर आप इसका नेम चेंज कर सकते हो, यहाँ पर कहीं पे भी क्लिक कर दो तो वो प्रॉपर्टी विंडो हट जाएगी। ये है breadboard. यहाँ पर इस breadboard में ये देखिए प्लस है, माइनस है। अब ये जो प्लस है यहाँ पर हम कनेक्ट करेंगे बैटरी का पॉजिटिव, और ये जो माइनस है यहाँ पर कनेक्ट करेंगे बैटरी का नेगेटिव। ये माइनस ग्राउंड को भी रिप्रेजेंट करता है। breadboard में ये जो प्लस से प्लस तक जितने भी आपको डॉट्स दिख रहे हैं ना, ये आपस में इंटरकनेक्टेड है। इसका मतलब अगर आपने किसी कंपोनेंट को इस पॉइंट पे कनेक्ट किया या इस पॉइंट पे कनेक्ट किया, ओके, इट डजेंट मैटर, इस लाइन में आप कहीं पर भी उस कंपोनेंट को कनेक्ट कर सकते हैं। ऐसे ही नेगेटिव टर्मिनल के लिए इस माइनस पॉइंट से लेकर इस माइनस पॉइंट तक जितने भी डॉट्स हैं ये आपस में इंटरकनेक्टेड हैं, तो आप कहीं पर भी इलेक्ट्रिकल या इलेक्ट्रॉनिक्स एलिमेंट्स को कनेक्ट कर सकते हैं। ओके, अब अगर हम नीचे बॉटम पर देखें तो फिर से ये प्लस वाला हमें दिख रहा है और ये माइनस वाला दिख रहा है, तो ये भी प्लस सारे इंटरकनेक्टेड है। जैसे ही आप माउस ले जाते हो तो ये देखिए हाईलाइट हो जाता है, ये नेगेटिव पे ले जाओगे ये हाईलाइट हो गया, ये इंडिकेट कर रहा है कि ये सारे डॉट्स आपस में इंटरकनेक्टेड है। अब इससे देखिए आप, ये लिखा हुआ है A B C D E, तो ये A B C D E पूरे पॉइंट आपस में इंटरकनेक्टेड है, तो ये वर्टिकली इंटरकनेक्टेड है सभी। ये देखिए five points, five points, five points, और ये हॉरिजॉन्टली इंटरकनेक्टेड है। ऐसे ही F G H I J ये भी आपस में इंटरकनेक्टेड है। ये देखिए माउस ले जाता हूँ तो ये हाईलाइट हो जाता है, ठीक है, तो ये सारे डॉट्स आपस में इंटरकनेक्टेड है। अब इस इंटरकनेक्शन का क्या यूज होता है, जब मैं सर्किट में कनेक्शन करूंगा तब आपको बताऊंगा। तो फिलहाल मैं एक बहुत सिंपल सर्किट बनाऊंगा। मैं एक सप्लाई लूंगा, उसमें एक रेजिस्टेंस कनेक्ट करूंगा और एक मल्टीमीटर लूंगा, ठीक है। एक बहुत ही सिंपल सा सर्किट बनाएंगे और फिर ओम्स लॉ से हम निकालेंगे उसके अक्रॉस करंट की वैल्यू और फिर चेक करेंगे Simulation से कि मल्टीमीटर ही वही वैल्यू बता रहा है क्या। तो।
यहाँ पे लिखना है आपको पावर, पावर पे क्लिक करेंगे, देन यहाँ पर डिफरेंट ऑप्शंस आ जाते हैं पावर सप्लाई के। आपको बैटरी चाहिए या हम ये वाला पावर सप्लाई ले लेते हैं, इस पर क्लिक करेंगे और ड्रैग एंड ड्रॉप करके यहाँ पे प्लेस कर देंगे। ठीक है, अब एक काम करते हैं, कंट्रोल और माइनस दबाते हैं, इससे क्या होगा, इसका साइज रिड्यूस हो जाएगा, तो ये दोनों आप अच्छे से फिट हो जाएंगे इस विंडो में। इसको ड्रैग एंड ड्रॉप करके लेफ्ट साइड में ले लेते हैं। ओके, अब यहाँ पे देखिए जो रेड कलर है ये क्या इंडिकेट कर रहा है, प्लस सप्लाई, और ये जो ब्लैक है ये नेगेटिव सप्लाई को इंडिकेट करता है। तो यहाँ पे क्लिक करना है आपको लेफ्ट माउस बटन से, देन फिर यहाँ पे क्लिक कर देंगे तो ये वायर के थ्रू यहाँ पे कनेक्ट हो जाएगा। तो हमने breadboard में प्लस को इस पावर सप्लाई के प्लस से कनेक्ट कर दिया है। फिर इस नेगेटिव टर्मिनल पे क्लिक करेंगे एंड देन यहाँ पर देखिए breadboard में नेगेटिव कहाँ पर है, ये यहाँ पे इस क्लिक करेंगे तो ये आपस में इंटरकनेक्टेड हो जाएंगे। तो पावर सप्लाई से जो भी सप्लाई आ रहा है वो इस breadboard में आएगा और कहाँ आएगा, इस प्लस और माइनस टर्मिनल पे। अब हम चाहते हैं कि सेम सप्लाई ऊपर भी आए, ठीक है, ये टॉप में भी आए, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे क्लिक करेंगे और फिर यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ये प्लस प्लस आपस में कनेक्ट हो जाएंगे। ओके, फिर यहाँ पे क्लिक कीजिए, फिर यहाँ पे क्लिक कीजिए तो ये माइनस माइनस भी आपस में कनेक्ट हो जाएंगे। अब हम एक नॉमेनक्लेचर यूज करेंगे कि पॉजिटिव सप्लाई के लिए रेड कलर और नेगेटिव सप्लाई के लिए ब्लैक कलर। इस वायर पे क्लिक करो, यहाँ पर जाइए ऊपर, यहाँ से रेड कलर सिलेक्ट करो, ये रेड कलर चेंज हो गया इसका। फिर यहाँ पे क्लिक करो, ऊपर जाइए, ब्लैक कलर सिलेक्ट करो, ये ब्लैक हो गया। ओके, फिर इस प्लस सप्लाई पे आना है, इस पे क्लिक करना है, ये रेड कलर, और फिर इस वायर को सिलेक्ट करो, यहाँ पे ये ब्लैक कलर। इस तरह से आप कलर चेंज कर सकते हैं, तो कंफ्यूजन नहीं रहेगा कि पॉजिटिव सप्लाई कौन इंडिकेट कर रहा है और नेगेटिव सप्लाई कौन इंडिकेट कर रहा है। तो हमने इस पावर सप्लाई को इस breadboard में दे दिया है और इसके टॉप और बॉटम में भी हमने क्या करा है, सप्लाई ले लिया है। ओके, अब आप समझिए कि यहाँ पर देखिए ये सारे पॉइंट आपस में इंटरकनेक्टेड थे, तो यहाँ पे मैंने सप्लाई दे दिया, इसका मतलब इन सभी पॉइंट पे क्या आ रहा है, प्लस सप्लाई। जब मैं इस पॉइंट को इस पॉइंट से कनेक्ट कर दूंगा तो इस पॉइंट पे क्या आ रहा है, प्लस सप्लाई, इसका मतलब इन सारे पॉइंट्स पे क्या आएगा, positive supply. Same process negative के लिए भी वैलिड है, है ना। अब हम लेते हैं एक रेजिस्टिव कंपोनेंट। यहाँ पर ले रहा हूं मैं एक रजिस्टर, ये मैंने रजिस्टर टाइप कर दिया, ये आ गया रजिस्टर। इस पर क्लिक करेंगे, ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे, यहाँ पे प्लेस कर देंगे। अब आप आर की को प्रेस करेंगे तो ये रोटेट होते जाएगा। ये मैंने रोटेट कर दिया इसको। ओके, अब इस रजिस्टर के अक्रॉस लगाना है मुझे मल्टीमीटर, और मल्टीमीटर कैसा लगाएंगे हम, सीरीज में, क्योंकि अब मुझे मेजर करना है सर्किट में करंट, तो उसके लिए मुझे क्या लगाना पड़ेगा, मल्टीमीटर को सीरीज में लगाना पड़ेगा, ठीक है। तो ये तो हो गया पावर सप्लाई। इस पावर सप्लाई का प्लस और फिर माइनस, ओके। इस सप्लाई से मैंने कनेक्ट कर दिया एक रजिस्टर, फिर रजिस्टर से मैं कनेक्ट करूंगा एक मीटर, और ये मीटर क्या मेजर करके देगा मुझे, करंट की रीडिंग। बस सिंपल सा कनेक्शन है, ठीक है। तो आप देखिए ये पावर सप्लाई तो ले लिया है हमने, यहाँ पर आइए सर्किट में, ये रहा पावर सप्लाई, प्लस और माइनस टर्मिनल। अब प्लस को कनेक्ट करना है रजिस्टर से, तो ये प्लस टर्मिनल यहाँ पर आ रही है, ये देखिए कहीं पे भी किसी भी पॉइंट को ले सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे क्लिक कर दिया, फिर यहाँ पे क्लिक करने के बाद देखिए ये रजिस्टर मेरा यहाँ पे कनेक्टेड है। अब जब रजिस्टर यहाँ पे कनेक्टेड है तो मैं यहाँ पे भी कनेक्ट कर दूँ, इसको यहाँ पे कनेक्ट कर दूँ, ये रजिस्टर से कनेक्ट हो जाएगा, क्योंकि ये सारे पॉइंट आपस में क्या है, इंटरकनेक्टेड है। तो इसका कलर भी चेंज करना पड़ेगा, इसका रेड कलर चेंज कर दिया मैंने क्योंकि पॉजिटिव सप्लाई है। तो हमने प्लस पॉइंट को रजिस्टर से कनेक्ट कर दिया। अब देखिए आप सर्किट में इस रजिस्टर का सेकेंड एंड जो है उसको कनेक्ट करना है मीटर से। तो रजिस्टर के सेकेंड एंड को, ये सेकेंड एंड यहाँ पर है, तो इस पॉइंट को हमें कनेक्ट करना है मीटर से। तो पहले मीटर लेकर आना पड़ेगा। ये मल्टीमीटर पे क्लिक करेंगे, ये आ गया मल्टीमीटर, इसको ड्रैग एंड ड्रॉप करके यहाँ पे लेकर आएंगे। ओके, अब देखिए मल्टीमीटर का ये प्लस यहाँ पर है और मल्टीमीटर का माइनस यहाँ पर है। तो मल्टीमीटर का जो प्लस है वो ऊपर रख लेते हैं हम और माइनस नीचे रख लेते हैं, क्योंकि करंट की डायरेक्शन कैसी रहेगी मल्टीमीटर के अक्रॉस, डाउनवर्ड। अब जो रजिस्टर का सेकेंड एंड है इस पॉइंट को हम कनेक्ट कर देंगे इसके प्लस से, और जो मल्टीमीटर का हमारा नेगेटिव एंड है उसे कनेक्ट कर देते हैं हम ग्राउंड से, है ना। इसका कलर चेंज कर लेता हूं मैं, इसका ब्लैक कलर रख लेते हैं, क्योंकि जब भी ग्राउंड से कनेक्शन करते हैं हम तो उसको क्या रखते हैं, ब्लैक कलर में। I think ये आपको कनेक्शन क्लियर होगा। काफ़ी रैंडम कनेक्शन किए हैं, बट मैं यहाँ पर आपको सर्किट का यूज समझाना चाहता हूँ कि यहाँ पे सर्किट कैसे बनता है। ओके, अब इसको सिमुलेट करते हैं हम। Simulation स्टार्ट किया, आप देखिए यहाँ पर ये आ रहा है फाइव वोल्ट, बट हमने इस मल्टीमीटर को सीरीज में कनेक्ट किया, हमें चाहिए करंट की रीडिंग। तो इस मल्टीमीटर पे क्लिक कीजिए, यहाँ पे मॉड को चेंज कर दो आप एम्पियर रेंज में, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए जो रीडिंग आ रही है करंट की वो है फाइव मिली एम्पियर, क्योंकि इस रजिस्टर की वैल्यू कितनी थी, रजिस्टर की वैल्यू थी वन किलो ओम। अब लगाइए आप ओम्स लॉ यहाँ पे, ये अगर वन किलो ओम है, वन के का रजिस्टर है और सप्लाई दिया आपने कितना, फाइव वोल्ट। सप्लाई देख लो आप यहाँ पे कितना है, फाइव वोल्ट।
तो इस मल्टीमीटर की रीडिंग कितनी आ रही है, ये मल्टीमीटर है, ठीक है, ये मीटर है, ये कोई कंपोनेंट नहीं है, ये कंपोनेंट नहीं है, ये हमारा मीटर है सिंपल, ठीक है। तो इस मीटर के अक्रॉस जो करंट आ रहा है उस करंट की वैल्यू कितनी आ रही है, फाइव मिली एम्पियर, है ना, कितनी आ रही है, फाइव मिली एम्पियर। अब आप देखिए ये हमारा सर्किट है, इसमें एक ही बैटरी है और एक ही रेजिस्टेंस है, बाकी ये तो मीटर है जो सीरीज में लगा हुआ है, है ना। मीटर का तो कुछ काउंट नहीं करते हम आइडियल केस में। तो यहाँ पे अगर करंट निकालना है आई, तो ओम्स लॉ से क्या होता है, I is equal to कितना होता है, I is equal to V by R होता है, ठीक है। I is equal to कितना होता है, वी बाय आर. तो वी कितना है फाइव, आर कितना है वन के, तो वैल्यू पुटअप कर देंगे। तो वी की वैल्यू रख दी हमने फाइव और आर की वैल्यू रख दी हमने वन के। अब इसको सिंप्लीफाई करोगे तो कितना आएगा, फाइव मिली एम्पियर, ठीक है, फाइव मिली एम्पियर। तो यहाँ पर देखिए आंसर कितना आ रहा है, five milli ampere, got it. अब अगर आप इसकी वैल्यू टू के कर दो यहाँ पे, तो कितना आना चाहिए, टू पॉइंट फाइव मिली एम्पियर। तो यहाँ पे रजिस्टर पे डबल क्लिक करो, इसकी वैल्यू कर दो टू के। अब देखिए आप यहाँ पे टू पॉइंट फाइव मिली एम्पियर आ रहा है, है ना। तो आप Simulation के टाइम भी, आप रन टाइम पे भी वैल्यूज चेंज कर सकते हैं। तो इस वीडियो में क्या लर्न किया आपने कि हम Tinkercad को यूज करके यहाँ पर breadboard के अक्रॉस कनेक्शन कैसे बना सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा मैं आपको कुछ आईसीज के बारे में, लॉजिक गेट आईसीज के बारे में, और उन आईसीज को हम यहाँ कैसे कनेक्ट कर सकते हैं।